Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो? उम्मीद करती हूँ सब अच्छे होंगे। तो मैं फिर से लेके आ गई हूँ गजब के टिप्स एंड ट्रिक्स जो आपको काफ़ी पसंद आएंगे, जो मेरे लिए यूजफुल हैं तो आपके लिए भी बहुत यूजफुल होंगे। तो चलो शुरू करते हैं। अच्छा लगे वीडियो तो हमेशा की तरह लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट में ज़रूर बताना कि आप मेरा वीडियो दुनिया के किस कोने से देख रहे हो। तुम्हारी फर्स्ट टिप है इस तरीके की छोटी टॉवल को लेके, जो कि हम किचन में हैंग करते हैं अपने हाथ पोंछने के लिए और वॉश बेसिन के पास लटकाते हैं। तो सबसे बड़ी परेशानी क्या होती है, अगर घर में बच्चे छोटे हैं तो वो अक्सर हमारी टॉवल को हाथ पोंछेंगे और ज़रा सा लटकाते हैं और वो नीचे गिरी रहती है। अगर एक बार टॉवल नीचे गिर जाए तो उसका मन नहीं करता कि दोबारा से उससे हाथ पोंछे जाएँ, और बार बार हाथ पोंछते हैं तो उससे वो गीली भी रहती है। बहुत बढ़िया ट्रिक मैं आपको बताऊँगी, इससे आपकी टॉवल है वो दिखने में भी अच्छी लगेगी और वो नीचे बिल्कुल नहीं गिरेगी। एक बार लटकाओ और आप आसानी से आपकी समस्या हल होगी। इसके लिए आपको टॉवल लेनी है और आपको इस तरीके से एक किनारा फोल्ड करना है। आप I hope आपको समझ में आ रहा होगा। दोनों छोर आपको मोड़ लेने हैं, जैसे दिखा रही हूँ। फिर लेनी है चूड़ी प्लास्टिक की या मेटल की, कांच की नहीं लेनी है। कोई भी एक्स्ट्रा चूड़ी पड़ी हो उसको लेना है और उसके ऊपर के किनारा फोल्ड करके उसमें सेफ्टी पिन से आपको टक कर देना है। आपको क्लियर दिख रहा है, समझ में आ रहा होगा। इस तरीके से करना है, किनारा मोड़ना है, फिर टॉवल सेफ्टी पिन से उसको किनारे को उसको टक कर देना है। तो बहुत बढ़िया हमारा ये तैयार होगा टूल। आपको यहाँ लटकाएंगे ना तो वो दिखने में भी अच्छी लगेगी और बार बार कितने भी बार हाथ पोंछो आपके बच्चे चाहे कितना भी गिरा वो गिरा भी नहीं सकते और आप आसान से आपकी समस्या भी हल होगी। देखो कितना बढ़िया लग रहा है ना। इसे चाहे आप किचन में लटकाएं या आप वॉश बेसिन के पास कितना भी हाथ पोंछें, बार बार आपकी टॉवल है जो सूख भी आसानी से पाएगी और वो नीचे गिरेगी भी नहीं। तो आपकी सबसे बड़ी पर, सब परेशानी है वो हल होगी। I hope आपको ट्रिक अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक करना। अगली टिप है हमारी नेल पॉलिश को लेके। नेल पॉलिश अक्सर ये इस तरह की परेशानी हो जाती है, कई बार हम लगाते हैं तो बच्चे भी गिरा देते हैं या हमसे भी कई बार गिर जाती है। मैं तो अब गिरा के दिखा रही हूँ आपको वीडियो बनाने के लिए, लेकिन अक्सर बोतल है वो हमारे हाथ से भी स्लिप कर जाती है, बच्चों से गिर जाती है। तो वो सबसे बड़ी परेशानी है इसके साथ कि छुटता नहीं है इसका दाग, चाहे कपड़ों में हो चाहे फर्श पर हो, इसका दाग नहीं छुटता। लेकिन बढ़िया ट्रिक मैं बताऊँगी आपको। लेना है नमक। नमक जो भी खाने वाला है, आप चाहे टाटा खाते हैं, सेंधा खाते हैं, जो भी नमक हो उसको डाल देना है। नेल पॉलिश पर डालेंगे तो साथ ही साथ सारी नेल पॉलिश आपकी छुट जाएगी। देखो मैंने सामने गिरा के दिखाई, नमक डाला, बिल्कुल उसका निशान भी आपको देखने को नहीं मिलेगा नेल पेंट का। जो सबसे बड़ी परेशानी है कि नेल पेंट है वो उसका दाग छूटता नहीं, जहाँ भी गिरती है ना वो अपना निशान छोड़ देती है, गिरेगी। साथ के साथ डालो नमक और पूरा जो नेल पेंट है वो पूरी तरीके से साफ़ हो जाएगी, उसका दाग भी कहीं दिखेगा नहीं। I hope आपको ये ट्रिक भी बहुत पसंद आई होगी। अगली टिप हमारी इस तरह की ग्रीन वेजिटेबल्स को लेके हम मार्केट से ले आते हैं एक किलो दो किलो, लेकिन सबसे बड़ी परेशानी अगर आप इस तरह की प्लास्टिक की पॉलीथिन में सब्जी रखोगे तो वो बहुत जल्दी ख़राब होगी। बहुत बढ़िया चीज़ मैं आज बताऊंगी, तो इससे आपकी सब्ज़ी ख़राब भी नहीं होगी। इतनी महंगी सब्ज़ी आती है वो सेफ़ भी रहेगी और ख़राब भी नहीं होगी। इस तरीके से सबसे पहले तो क्योंकि बाज़ार से हम लेके आते हैं ना तो उसमें ही खूब कूड़ा आता है, थोड़ी सी ज़रा सा नज़र बची और वो गली सड़ी सब्ज़ी चढ़ा देते हैं बीच में मिक्स करके। तो साफ़ कर लेना है, वो बिल्कुल गली सड़ी सब्ज़ी ना हो, सारी साफ़ करके इस तरीके की मिठाई के डब्बे लेने, अक्सर हमारे घर में रहते हैं आते हैं, तो डब्बा लेना है, फेंकना नहीं है। डब्बे का भी यूज़ बहुत अच्छा कर पाएंगे और आपकी सब्ज़ी भी सेफ़ रहेगी। इस तरीके से सारी सब्ज़ी को साफ़ कर लेना है।
थोड़ा बहुत गली सड़ी उसको निकाल देना, फिर साफ़ करके सारी सब्ज़ी इस तरीके के बॉक्स में आपको डाल देनी। पेपर वाले बॉक्स होते हैं तो इनमें हमारी चीज़ ख़राब नहीं होती, लेकिन प्लास्टिक की जो पॉलीथिन होती है ना उसमें सब्ज़ी हमारी बहुत जल्दी ख़राब होती है। तो मेरे पास दोनों डब्बे रखे थे, उनमें सारी सब्ज़ी कर करके मैंने हरा धनिया और शिमला मिर्च करके एक डब्बे में रख दी और वो उसमें रख दिया है। तो हमारी सब्ज़ी है वो बिल्कुल बढ़िया रहेगी। इस तरीके से करके रखोगे तो आराम से आप 10 से 12 दिन के लिए अपनी सब्ज़ी है जो सेफ रख सकते हैं, ना गलेगी ना सड़ेगी और बढ़िया रहेगी। I hope आपको ये टिप अच्छी। अगली टिप हमारी झाड़ू को लेके क्या होता है, हम झाड़ू लेके आते हैं ना, सबसे बड़ी परेशानी होती है, इतना महंगा तो झाड़ू आता है, लेकिन उसके साथ झाड़ू है जो हमारा उसकी जो तीलियाँ हैं वो निकल निकल के गिरती हैं, इससे झाड़ू बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है और लूज होकर के वो तीलियाँ निकल निकल के पूरी झाड़ू ख़राब हो जाती है। तो इसके लिए बढ़िया ट्रिक मैं आज बताऊंगी आपको कि जब आपकी झाड़ू है वो भी सेफ रहेगी और खूब सालों साल लंबी चलेगी। इसके लिए लेना है आपको टेप, जो भी टेप हो आपके पास, चाहे सेलो टेप हो, ब्लैक वाला जो लाइट बिजली वाला आता है वो टेप हो, जो भी टेप हो आपको लेना है। तो क्योंकि इतना महंगा आता है और झाड़ू बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, तो इसके लिए टेप लेना है। और जो जहाँ जो बंद रहता है ना, जहाँ से फुल होके आता है उसे उस तरीके जहाँ पर, हाँ जी मैं दिखा रही हूँ, इस जगह पर आपको टेप लेना है और अच्छे से कस के टेप लगाना है खूब सारा। इस तरह लगाएंगे, जैसे मैं देखा इस जगह पर जहाँ पर ये बंद है इसके किनारे पर लगाओगे तो यहाँ से बिल्कुल तीलियाँ आपकी नहीं निकलेंगी और झाड़ू लूज भी नहीं होगा, ख़राब भी नहीं होगी। इस तरीके से खूब मोटी लेयर लगा देनी है, कई लेयर में लगानी है। टेप चाहे सेलो हो, ब्लैक वाला हो, कोई सा भी हो लगा देना है। इसके बाद आप लगाओगे ना तो आपकी झाड़ू है यहाँ से ही तीलियाँ निकल निकल के जाती हैं और हमारा झाड़ू बहुत जल्दी लूज हो जाता है, ख़राब हो जाता है और एक दो चार तीलियाँ निकली फिर और ज़्यादा निकलने लगती हैं। इस तरीके से करोगे तो आपकी जो झाड़ू है वो सालों साल चलेगी, बढ़िया रहेगा, ना तीलियाँ निकलेंगी और झाड़ू भी बहुत अच्छा काम करेगी। ठीक है, करके देखना, बहुत ही यूजफुल ट्रिक है, छोटी सी है लेकिन काफ़ी हेल्प करेगी आपकी सबसे बड़ी परेशानी में जो कि झाड़ू बदलते रहते हैं हर महीने। ठीक है, I hope आपको ये ट्रिक भी अच्छी लगी होगी। अगली ट्रिप है हमारी ये अपने फेस को लेके, क्योंकि हम लेडीज़ को ना अपनी अगर अपने फेस की अपनी स्किन की केयर करनी चाहिए। तो इसके लिए बहुत छोटा सा जो मैं बताऊंगी आपके लिए फेस पैक, जो आपकी घर पर ही, चाहे वो आपके फेस पर झुर्रियाँ हों, झाइयाँ हों, सन टैन की प्रॉब्लम हो गई हो, रिंकल्स हो गए हों, स्किन टोन है वो डार्क हो गया हो, काली हो गई हो, तो इसके लिए लेना है आपको टमाटर कद्दूकस करके। हमें चाहिए टमाटर का जूस। तो मैंने एक टमाटर लिया है, उसको कद्दूकस करके छलनी में छान के उसका मैंने जूस ले लिया है। उसमें जो ये पैक है, अगर आप हफ्ते में एक बार भी लगाओगे ना तो आपकी झाइयाँ, झुर्रियाँ, सन टैन की जो प्रॉब्लम है, स्किन टोन जो डार्क हो गई है, चेहरा भुजा भुजा सा लटका सा हो गया ना, वो एकदम से रंगत निखरेगी और स्किन टोन जो निखर जाएगा बिल्कुल। इसके लिए आपको लेना, फिर डालना इसमें चंदन पाउडर आपको डालना है एक चम्मच। चंदन पाउडर डालने के बाद एक चम्मच चंदन पाउडर डालना डालना चंदन पाउडर एक चम्मच। और उसके बाद हमें इसमें डाल देनी है दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी, दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी डालनी है, एक चम्मच चंदन पाउडर। और नहीं, अगर चंदन पाउडर नहीं तो उसे आप स्किप कर सकते हैं। और मुल्तानी मिट्टी बहुत बढ़िया काम करती है हमारी स्किन पर, हमारी झुर्री और झाइयों को दूर करने के लिए। फिर उसमें डाल दो चम्मच मैंने मुल्तानी मिट्टी पाउडर। फिर एक में इसमें इतना डालना है गुलाब जल कि हमारा पेस्ट है वो बढ़िया तैयार हो जाए।
न थिक रहे न थिन रहे, एक बढ़िया पेस्ट तैयार हो जाए, हम इसे आराम से अपने फेस पर अप्लाई कर पाएँ। इसके बाद हम इसमें डालेंगे हनी, शहद। अगर आपके फेस पर झुर्रियाँ हैं, कहते हैं कि बहुत से लोगों को जो मुल्तानी मिट्टी फेस पैक लगाने के बाद है ना स्किन है बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, तो आप हनी भी डाल सकते हैं। तो इसमें से डालना तकरीबन आधा चम्मच। मैंने दो दिन के लिए तैयार किया है, आप एक दिन बना के रख लो, दो से तीन दिन आप फ्रिज में रख के आप अप्लाई कर सकते हैं अपने फेस पर, कोई परेशानी नहीं। सिर्फ हनी डाला, उसके बाद गुलाब जल थोड़ा सा और डालूंगी। अच्छे से फाइन पेस्ट तैयार करना एकदम से। इसको तैयार कर करके फिर आपको इसको छोड़ देना है तकरीबन दस मिनट के लिए। दस मिनट साथ के साथ अप्लाई नहीं करना है। बहुत ही बढ़िया हमारा क्रीमी एकदम से पैक तैयार हुआ है। घर में ही ना आपको पार्लर जाना है, ना ही टाइम खर्चना, ना ही पैसे खर्चने हैं। और आपके फेस पर रिंकल्स की प्रॉब्लम भी दूर होगी, स्किन टोन है जो निखरेगा, जो स्किन लूज हो गई है वो भी टाइट होगी और जो दाग धब्बे हैं वो भी दूर होंगे, सन टैन सनबर्न की प्रॉब्लम है वो भी दूर होगी। एक पैक लेकिन इससे तकरीबन खूब सारी आपकी फेस की जो सारी प्रॉब्लम ख़त्म होंगी, आपके चेहरा गोरा चमकदार और निखरा निखरा बनेगा। फिर इसको छोड़ देना है दस मिनट के लिए। उसके बाद आपको अपने फेस पे से अप्लाई करना, पहले फेस को क्लीन कर लेना है और उसके बाद अपने फेस पर मोटी सी लेयर लगानी है, फिर छोड़ देना पंद्रह से बीस मिनट के लिए। पंद्रह से बीस मिनट छोड़ने के बाद से फिर सादा पानी से वॉश कर लें। हफ्ते में दो बार लगाएं अगर आपको बहुत ज़्यादा परेशानी है फेस पर तो नहीं, हफ्ते में एक बार लगा लें, आपका चेहरा गोरा निखरा चमकदार बनेगा हमेशा के। लोग खुद पूछेंगे कि आप क्या लगाते हो। कौन सी ट्रिक सबसे ज़्यादा अच्छी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। राधे राधे।